हाँ भाई देखिए, हमारा कल चल रहा था क्या? अतिव्यापन। क्या चल रहा था? अतिव्यापन या ओवरलैपिंग। ठीक है, तो हमने कुछ बात भी की थी कल, कौन कौन से के बारे में बात कर ली थी। पहला ओवरलैपिंग हमने पढ़ा था एस एस कक्षक में। कौन से में? एस एस कक्षक में, एस एस ओवरलैपिंग। देखिए हमने किया था कि एस के अंदर कोई भी नोड नहीं प्रेजेंट होती है, भाई एस में कोई भी नोड उपस्थित नहीं होती, इसलिए चारों तरफ से किसी भी तरह से एनी डायरेक्शन, किसी भी डायरेक्शन, किसी भी दिशा से आकर क्या कर सकता है, वो एक दूसरे के ऊपर अतिव्यापन कर सकते हैं। तो देखिए कैसे कर सकते हैं, सिंपल सा कल बताया भी था मैंने। ये लीजिए एस कक्षक है वो आपका, और ये दूसरा रहा, और ये दोनों मिलकर क्या कर लेंगे एक दूसरे के, जैसे जैसे एक दिन दूसरे को क्या लाएंगे, एक दूसरे के पास लेके आएंगे, क्या होंगे, एक दूसरे के ऊपर क्या हो जाते हैं, अतिव्यापित या अध्यारोपित हो जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, ओवरलैपिंग कहते हैं। अब इनके लिए कोई डायरेक्शन की जरूरत पड़ेगी क्या? क्योंकि इनकी शेप कैसी है, स्फेरिकल है, गोलाकार है, जिसके कारण ये आसानी से किसी भी डायरेक्शन से, किसी भी दिशा से क्या कर सकते हैं, एक दूसरे के ऊपर अभी अतिव्यापित हो सकते हैं। और अतिव्यापित होके ये लीजिए सर, अब जो येलो वाला कलर शो कर रहा हूं मैं, इसका मतलब ये क्या हो रहे हैं, यहां पे एक दूसरे से क्या हो रहे हैं, अतिव्यापित हो रहे हैं। क्लियर है? ठीक है, अगला देखो, नेक्स्ट है नंबर दो कौन सा था हमारा, एस पी ओवरलैपिंग या अतिव्यापन। देखिए अब हमें पता है एस का आकार कैसा होता है, गोलाकार, लेकिन पी का आकार कैसा होता है, डंबलाकार। कैसा होता है, डम्बल शेप, डंबलाकार होता है। तो ये लीजिए डंबलाकार शेप हो गया आपका। ठीक है, अब आसानी से ये भी देखो, अब पी कक्षक है, वो पी कक्षक किसी भी दिशा से आए, लेकिन सामने कौन है इसके साथ है, एस कक्षक है, और एस क्या करती कैसी है, गोलाकार, इसलिए पी ये दोनों भी किसी भी दिशा से डायरेक्शन में आए, एक दूसरे के पास में आएंगे तो क्या हो सकता है, इनके मध्य अतिव्यापन आसानी से हो जाएगा। तो इन दोनों के मध्य अतिव्यापन हो जाएगा। ये लीजिए कौन सा, हो गया। अब इसमें ध्यान ये रखना है कि यहां पे जो भी एक्सिस लेते हैं अपन, भाई तीन प्रकार की एक्सिस बताई थी मैंने कल, कौन कौन सी, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और है जेड एक्सिस। अगर आप यहाँ पे ओवरलैपिंग मान लीजिए, क्या यहाँ पे तो कोई एक्सिस की जरूरत नहीं है, आप किसी भी एक्सिस में ले लीजिए, एस वाले में तो किसी को कोई प्रॉब्लम है नहीं होगी, किसी भी एक्सिस ले लीजिए, एक्स एक्सिस से लिए, वाई एक्सिस या जेड एक्सिस, हमेशा ओवरलैपिंग आसानी से हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमें एक्सिस का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे पी की शेप कैसी है, डंबल शेप है। क्या है, डंबल शेप है, जिसके कारण इसमें दिशात्मक गुण पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं, दिशात्मक गुण पाए जाते हैं। तो ये हो गया। अगला देखिए, अगर मैं अगले की बात करता हूं थर्ड नंबर, यहां पे मैं करूं पीपी अतिव्यापन। क्या करते हैं, पीपी अतिव्यापन। पीपी अतिव्यापन में देखिए पी कक्षक, अगर एक ये आपका पी और दूसरा मैंने ये लीजिए, इन दोनों के मध्य क्या करवाना है, ओवरलैपिंग या अतिव्यापन करवाना है। अब इनकी एक्सिस दोनों की अगर सेम है, अगर दोनों सेम एक्सिस में है तो यहां पे ओवरलैपिंग तो होगी होगी। इससे पहले अगर थोड़ा सा मैं पीछे वाले में बता देता हूं, देखो <clears throat> यहां पे सिग्मा, अब आगे पढ़ेंगे सिग्मा और पाई बंध। तो अगर यहाँ पे सेम एक्सिस में हो रहे हैं तो यहाँ पे कौन सा बंध बन रहा है, सिग्मा बंध। कौन सा बन रहा है, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा। किसका होगा भाई, सिग्मा बॉन्ड। यहां भी कौन सा हो जाएगा, सिग्मा का। कौन सा बंध बनेगा, सिग्मा बंध का। अरे एक्सिस अगर सेम है इनकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमेशा कौन सा बनेगा इसमें, सिग्मा बंध का निर्माण होगा। लेकिन अगर मैं बात करता हूं, यहां भी सेम एक्सिस में बात कर रहे हैं, अरे सेम एक्सिस में अगर आप कहें कि ये जेड एक्सिस, तीन एक्सिस होती है आपकी, जैसे इसको मान लिया ये एक्स एक्सिस ऊपर की तरफ और ये आपकी जेड एक्सिस, और वाई कैसे हो जाएगी, क्रॉस हो जाएगी। जैसे तीन पेन दो हम उसको, देखिए इसके अंदर अब जो आपकी एक्सिस है तीनों, ये तीन एक्सिस, अब इनमें से मैं कह रहा हूं कि ये आपकी कौन सी है, ये ब्लैक वाली कौन सी मान के चल रहे हो, जेड एक्सिस मान ली, और ये कौन सी, कोई सी भी एक्सिस मान लो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको मैंने कहा एक्स एक्सिस, इसको कहा वाई एक्सिस और इसका कहा जेड एक्सिस, ठीक है। लेकिन आप देखिए यहाँ पे जो अगर मैं यहाँ पे ये मान कर रहा हूं कि ये आपका जेड एक्सिस है, ये पहला कक्षक पी कक्षक जेड एक्सिस में और दूसरा भी कैसा है, जेड एक्सिस में, तो इन दोनों के मध्य क्या बनेगा, सिग्मा, मतलब ओवरलैपिंग हो जाएगी, मतलब एक यहां से आ रहा है और दूसरा भी इधर से आएगा, तो आसानी से क्या हो जाएगी, ये ओवरलैपिंग हो जाएगी। और इस ओवरलैपिंग को कहते हैं कौन सा, कौन सा बंध बनेगा इसमें? सिग्मा बंध बनेगा। कौन सा? मतलब सीधे से एक ही कहानी याद रखनी, अगर समान एक्सिस के अंदर, समान एक्सिस के अंदर दो कक्षकों का अतिव्यापन होता है तो वो कौन सा बंध बनाएंगे? सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं भाई? सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। तो यहां पे ओवरलैपिंग हो जाएगी और क्या बन जाएगा भाई? ये ओवरलैपिंग हो गई यहाँ पे, ठीक है। कौन सा बंध बनेगा यहाँ पे? अरे कौन सा बनेगा बोलो? सिग्मा बंध बनेगा। लेकिन अगर आपके पास एक्स एक्सिस है, लेकिन जो कक्षक ले रहे हो वो आपका आपने लिया एक्स एक्सिस के अलावा, जिस एक्सिस में ले रहे हो उसके अलावा जो बचे हुए एक्सिस में अगर कक्षक लेते हो तो उसमें सिग्मा बंध का निर्माण नहीं होता। जैसे अगर मैं कह दूं कि यहां पे मैंने एक ले लिया, ये लीजिए मैंने कहा, मैंने क्या ले लिया, एक्स एक्सिस ले लिया, तो अब आसानी से क्या हो जाएगा, इनके मध्य ओवरलैपिंग हो जाएगी, अतिव्यापन हो जाएगा। अब अतिव्यापन होगा तो कैसे होगा, देखो एक तो आप ऐसा कीजिए, <clears throat> एक तो अपन कह सकते हैं हेड टू हेड, मतलब एक ओवरलैपिंग कैसे हो रही है, एक सिरा इसका और एक सिरा इसका, ये आपस में आमने सामने आ रहे हैं। कैसे आ रहे हैं? आमने सामने। तो इसको मैं हम कह सकते हैं, इसी का दूसरा नाम क्या कह सकते हैं, हेड टू हेड ओवरलैपिंग। क्या कह सकते हैं? Head to head overlapping. या आप ऐसे समझ सकते हो, दो हाथ हैं सीधे सीधे ऐसे आ रहे हैं हाथ, तो ये दो आप ओवरलैपिंग हो गया क्या? अब ये हिस्सा दिख रहा है क्या आपको? नहीं दिख रहा, तो ओवरलैपिंग हो गया। तो इसको हम कौन सा कहते हैं? हेड टू हेड ओवरलैपिंग। और इसके दौरान कौन सा बंध बनता है? सिग्मा बंध बनता है। कौन सा बनता है? सिग्मा बंध। लेकिन अब ये तो कौन से में होगा? जब समान एक्सिस में हो, दोनों कक्षकों की एक्सिस क्या हो, समान होती है। लेकिन अगर अपन क्या करते हैं, समान एक्सिस के बजाय डिफरेंट एक्सिस, मतलब आपने एक्सिस तो मान के चल रहे हो कौन सा, जेड एक्सिस, और वहां कक्षक लेते हो एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस वाले ले रहे हो, तो वहां पे आपका क्या नहीं होगा, हेड टू हेड ओवरलैपिंग नहीं होगा। वहां होता है समपार्श्वीय। कैसा होता है? समपार्श्वीय। समपार्श्वीय का मतलब अब जैसे एक्सिस तो आपने मानी थी ये जेड एक्सिस, लेकिन आप अब कक्षक कौन से ले रहे हो, एक्स एक्सिस वाले ले रहे हो। अब ओवरलैपिंग इनके मध्य इनको पास लाओगे तो कैसे मिलेंगे? ऐसे मिलेंगे, मतलब साइडवेज मिल रहे हैं ना, साइडवे आप क्या कह सकते हो, साइडवे ओवरलैपिंग कह सकते हो या समपार्श्वीय अतिव्यापन कह सकते हो। ठीक है, पहले में तो आपने सिग्मा में क्या होता है, हेड टू हेड ओवरलैपिंग, और इसमें क्या हो रहा था, साइड बाई साइड से साइड। अब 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 थोड़ी देर पहले तो हमने क्या किया था, ऐसे किया था, लेकिन अब कैसे ले लेके आ रहे हो इसको, इन दोनों को पास लाओगे तो कौन से, अब यहां से देखो ये दोनों ओवरलैपिंग हो जाएगा, ऊपर वाला सिरा और नीचे वाला सिरा, मतलब दो तरह से। जो एक्सिस तो तुम्हारा कौन सा था इसके अंदर भाई, एक्सिस तो अगर मैं लिखता हूं यहाँ पे, एक्सिस को अगर रिप्रेजेंट करूं तो कैसे कर सकता हूं, ये आपकी एक्सिस हो गई, ये तो एक्सिस हो गई मेन एक्सिस। अब लेकिन इसके एक्सिस के देखो ओवरलैपिंग कहां हो रही है, इस एक्सिस के ऊपर और इस एक्सिस के नीचे हो रही है। और ऐसे बंध को हम कहते हैं पाई बंध। क्या कहते हैं? पाई बंध। मतलब ये अगर ओवरलैपिंग होगी तो क्या हो गया भाई?
ऐसी होगी। मतलब एक्सिस तुम्हारा कहां था, ये एक्सिस था। अब ओवरलैपिंग देखो, पहले वाले के अंदर देखना, पहले वाले में देखना जितने भी आपकी एक्सिस लेके चल रहे हो आप, उसी एक्सिस के दौरान ही यहां पे क्या हो रही है, एक्सिस के ऊपर ही क्या हो रहा है, ओवरलैपिंग हो रही है, हो रही है। देखो इसके अंदर जो एक्सिस गुजर रहा है उसी एक्सिस के ऊपर ही क्या हो रही है, ओवरलैपिंग हो रही है। यहां देख लो, यहां भी कहां हो रही है, एक्सिस के ऊपर हो रही है। लेकिन अगर मैं यहां पे अगले की बात करता हूं तो इसमें भी देखो भाई, इसमें देखिए ये आपका एक्सिस और यहां जो ओवरलैपिंग हो रही है वो कहां पे हो रही है भाई, एक्सिस के ऊपर। जो ओवरलैपिंग वाला एरिया है वो कहां रहा है, एक्सिस के ऊपर आ रहा है। तो एक्सिस के ऊपर आ रहा था, इसका मतलब कौन सा बन रहा था हमारे पास, सिग्मा बंध। लेकिन अब देखिए यहां और यहां पे कोई ओवरलैपिंग हो नहीं रही थी। यहां देखिए अब जो ओवरलैपिंग हो रही है एक्सिस के ऊपर हो रही है क्या, एक्सिस के ऊपर कोई ओवरलैपिंग हो रही है क्या, नहीं हो रही है। तो अब कहां हो रही है, एक्सिस के ऊपर या नीचे, above and below. Above and below हो रहा है मतलब दो जगह ओवरलैपिंग हो रही है। क्या हो रही है, दो जगह ओवरलैपिंग। आता तो इसको अपन कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं भाई, ये लो, इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है। मतलब जो ओवरलैपिंग हो रही है तुम्हारी कहां, जो आपने जेड एक्सिस लिया है, ये आपने क्या माना था, जेड एक्सिस माना था। इस एक्सिस के कहां हो रहा है, ऊपर भी हो रही है और नीचे भी हो रही है। इस प्रकार की एक्सिस को के दौरान जो बनने वाला बंध है वो कैसा होता है तुम्हारा, पाई बंध होता है। कौन सा होता है, पाई बंध होता है। क्लियर है। अगला देखो, अब अगर इसको देखो, इनको नाम भी अगर तुम देना चाहो तो दे सकते हो। यहां पे अगर एक्स एक्सिस के ऊपर आप ले रहे हो तो ये कौन सा हो जाएगा तुम्हारा, पी जेड, और ये भी कौन सा, पी जेड। ये मान लीजिए मैंने कहा पी जेड है तो ये कौन सा हो सकता है तुम्हारा, पी एक्सिस या पी एक्स या पी वाई, दोनों में से कोई भी हो सकता है। ठीक है। अब अलग अलग देखो, यहां पे सेम लिया तो क्या बन रहा था, ओवरलैपिंग हो रही थी। लेकिन यहां देखो आपने डिफरेंट डिफरेंट लिए, जैसे डिफरेंट डिफरेंट एक्सिस वाले आपने कक्षक लिए अतिव्यापन में, तो वहां पे किसी भी प्रकार की ओवरलैपिंग नहीं होती है। हो रही है देखो तो आगे देखो इसी में, मतलब ये जो मैंने लिखा है यहाँ पे दो पाली वाला, इसमें ध्यान एक बार देख लेना।
इस दो पाली का मतलब है कि टोटल है ये दो पालियां। आप ये मत समझ लेना कि एक ही कक्षक की दोनों पालियां, या फिर आप इसको अगर चेंज करके लिख सकते हो तो क्या कह सकते हो, एक एक पाली या वन वन लोब, मतलब एक कक्षक की एक लोब और दूसरे कक्षक की दूसरी लोब, टोटल मिला के मैंने लिखी है दो, ठीक है। कहीं ऐसा सोच लो कि सर दो इसकी और दो इसकी तो चार हो गई फिर वो तो, तो ये कौन सा हो जाएगा सिग्मा। और यहाँ चार का मतलब भी क्या है, दो एक और दो एक कक्षक की अलग अलग लोब्स हैं, वो अगर पार्टिसिपेट कर इंटरेक्ट करती हैं तो बनेगा आपके पास है पाई। और अगर इनसे ज्यादा, दो से ज्यादा, एक कक्षक की दो से ज्यादा पालियां या लोब्स एक इंटरेक्ट करते हैं तो वहां बनेगा आपके पास है डेल्टा। चलो यहां तक तो ठीक है। अब मुझे बताओ, अभी डी के अंदर आपने देख लिया, लेकिन डी के अंदर मैं ऐसे भी तो करवा सकता हूं कि यहां पे और ये आपस में इंटरेक्ट करें। अब अब मुझे ये बताओ यहां पे कौन सा बंध बनेगा। मैं तीन प्रकार के ऑप्शन दे रहा हूं मैं आपको, यहां पे बताइए कौन सा बंध बनेगा, बताओ। ऑप्शन है यहां पे आपके पास सिग्मा बंध, दो नंबर पाई बंध, तीसरा सिग्मा व पाई दोनों, और चौथा डेल्टा बंध। बोलो भाई कौन सा बनेगा? कैसे पता चला तुम्हें सिग्मा बनेगा? कि यहां से साफ साफ पता चल रहा है कि यहां पे ये जो कक्षक है इस कक्षक की एक पाली, भाई इस कक्षक का कौन सा, ये जो एक है लोब्स है और इसकी भी एक लोब्स, मतलब दोनों की एक एक लोब्स क्या कर रही है, इंटरेक्ट करती हैं, तो हमें बताया कौन सा बंध बनेगा, सिग्मा बंध बनेगा। तो सिंपल सा बना लोगे अब तुम, ये लो, और यहां पे कौन सा बंध बन गया, तो ये कौन सा बंध बनेगा भाई, सिग्मा। मतलब अभी डी के अंदर है ये, डी में आपके यहाँ पाई भी बनता है और कौन सा बनता है, सिग्मा भी बनता है। जिस प्रकार से पी में भी सिग्मा बना था और पाई भी बना था। अब वो डिपेंड करता है कि आपका एक्सिस कौन से एक्सिस है या कौन से कक्षा उसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। क्लियर है? उतार लो इसको भी। एक तो कौन सा ऐसा ऐसा अतिव्यापन, कौन कौन सा?
एस एस अतिव्यापन। डायग्राम बनाने की जरूरत है क्या बे? क्योंकि डायग्राम पीछे बना चुके अपन सबके। एस एस अतिव्यापन या ओवरलैपिंग हो गया। सेकंड और कौन सा लिखोगे इसी में? एस पी, और पी में भी कौन सा? जेड वाला, ओवरलैपिंग। और कौन सा लिख सकते हो भाई इसमें? एक पी पी भी तो आया था हमारे पास, पी में कौन सा? पी जेड। कौन सा? क्या लिखना है इसको? ई एक्स लिखूं? कोई दिक्कत नहीं हो, तुम्हारी मर्जी है, दोनों चलते हैं। अरे इसमें क्यों परेशान हो रहे हो? इसकी जगह ये लिख दो, एग्जाम्पल को सी जी ई जी भी लिख देते हैं आजकल। हाँ अरे उससे कोई दिक्कत नहीं है, ये ले तो इसको ज्यादा तेरा बुरा लग रहा है ना, ये ले उद्दा लिख तू इसको भाई, उदाहरण ऐसे लिख ले, हिंदी में लिख ले, तेरे को ज्यादा बुरा लग रहा है तो। है हो गया। नेक्स्ट कौन सा बंद है भाई? अरे दो नंबर का कौन सा? पाई आबंध या पाई बॉन्ड, ये है। और जो आपके कक्षक है वो कहाँ है? इस एक्सिस के जैसे लंबवत हो गए ना, पहन एक बार। अरे एक्सिस के लंबवत हुए नहीं हुए? देखिए ये आपका जेड एक्सिस है और इसके लंबवत मतलब इसे 90 डिग्री का कोण बनाना चाहिए। आप चाहो तो ऐसे रख लो और चाहो तो ऐसे रख लो, दोनों में 90 डिग्री का कोण बन रहा है। ये देख लो यहां से, यह तो आपका क्या हो गया? एक्सिस। अब इसमें से कौन सा मान रहे हो? जेड एक्सिस मान रहे हो तो जेड एक्सिस हो जाएगा, वाई एक्सिस तो वाई एक्सिस हो जाएगा। अब ये जो कक्षक है ये इस एक्सिस के समान है क्या? डिफरेंट है। यहाँ पे अगर आपने एक्सिस लिया है कौन सा? अंतर्नाभिक एक्सिस, अगर आपने पी जेड लिया है तो आपको कक्षक कौन से लेने पड़ेंगे? पी एक्स या पी वाई लेना पड़ेगा, तभी क्या होंगे? एक दूसरे के लंबवत होंगे। लंबवत हो गया ना, नब्बे, लंबवत का मतलब 90 डिग्री, और एक दूसरे के समानांतर मतलब ये आपका देखिए एक ये रहा और एक ये रहा। अब एक दूसरे के कैसे भाई? ये समानांतर हैं। अब जैसे जैसे ये एक दूसरे के पास आएंगे तो क्या होंगे? ओवरलैपिंग होंगे। अब ओवरलैपिंग होंगे तो यहां देखिए इनके पास ये क्या पाई जाती है? पी कक्षक में एक नोड पाई जाती है। क्या पाई जाती है? नोड। अब नोड पे तो कोई इलेक्ट्रॉन होगा नहीं, तो इनमें ओवरलैपिंग कहां होगी? कहां हो रही है? ये एक्सिस के ऊपर की तरफ और एक्सिस के नीचे की तरफ होगी। तभी तो क्या बन रहा था, जो भी बंध बनेगा यहाँ पे ऊपर एक्सिस से ऊपर और एक्सिस से नीचे बनेगा। क्लियर है? जैसे हमने क्या कहा था, पाई आबंध कहा था। क्या कहा था? पाई आबंध कहा था। तो बना दो भाई, या इसी को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो तुम? ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो पाई में कितने, एक तरह से कहे पाई में दो बंध बनते हैं भाई, दो बन रहे ना, एक ऊपर की तरफ और एक नीचे की तरफ बन रहा है। हाँ उतार लो इसको। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा तुम्हारा, बोलो भाई। फिर कहेगा ये इजी लिख दिया है, उदा लिख दूं इसको, ले भाई उदा लिख दूं। पी एक्स पी एक्स हो या फिर आपका कौन सा हो, पी वाई पी वाई में ओवरलैपिंग होगा तो कौन सा बनेगा यहाँ पे, पाई आबंध का निर्माण होगा। क्लियर है? उतारिए इसको। हो गया भाई, दस मिनट और बची हैं, एक दो नोट और करवा देता हूं इसमें। अगला तो पूरा नहीं होगा फिर, पूरा अगला टॉपिक तो पूरा नहीं होगा फिर। हो गया? हाँ ये क्या बातें कर रहा है पीछे?
हो गया भाई, दो प्रकार के बंध है, सिग्मा और ए पाई। अब मुझे बताओ, इधर देखिए, अब मुझे ये बताओ कि आपने दो प्रकार के बंध बना लिए, एक सिग्मा और एक पाई। अब अगर इन दोनों की प्रबलता की बात करूं या स्ट्रेंथ की बात करूं या सामर्थ्य की बात करता हूं, तो इन दोनों में से, या मैं सीधी सीधी अपनी लैंग्वेज में कहूं तो इनमें से मजबूत बंध कौन सा होगा? बोलो भाई। एक आप ऐसे किसी का हाथ पकड़ रहे हो ऐसे, ठीक है, ऐसे हाथ पकड़ रहे हो, और एक पकड़ रहे हो ऐसे। अब बताओ हैं कौन से में भाई, कौन से में मजबूत रहेगा? अरे एक तो आप दो हाथ को ऐसे मिला रहे हो, ऐसे मिला दिया, ठीक है, अब ये मजबूत बनेगा या फिर मैं इसको पकड़ के ऐसे कर लूं, कौन सा मजबूत रहेगा? हेड टू हेड वाला। अरे दो के सिर भिड़ाओगे अच्छे से भिड़ेंगे, हैं? तो इसमें ध्यान रखना, अगर इनमें से प्रबलता की बात करता है या सामर्थ्य की बात करता है, किसकी बात करता है? प्रबलता या सामर्थ्य की बात करता है। हाँ, दो ही होंगे। प्रबलता या सामर्थ्य की बात करता है तो ध्यान रखना जो सिग्मा बंध है उसकी प्रबलता क्या रहती है? अधिक रहती है। किसकी तुलना में? पाई की तुलना में। कारण समझ में आ गया, बता दिया ना। अरे ऐसे पकड़ोगे तो मजबूती से पकड़ लेते हो, हाथ मिलाते हो तो, और किसी के साथ हाथ तुम्हें ऐसे मिलाने हो तो बताओ कौन सा मजबूत रहेगा? हैं, हाथ जोड़ने वाला या हाथ मिलाने वाला? तो सिग्मा बंध क्या रहता है? प्रबलता क्या रहेगी इसकी? ज्यादा रहे। तो नोट डाल के लिखो तुम इसको, नोट डाल के। अरे ओवरलैपिंग की बात कर रहे हो ना, तो साफ साफ पता दिख रहा है इसके अंदर कि आप देखो ऐसे तो एक दूसरे के पास जा रहे हैं, तो यहां से ओवरलैपिंग अच्छे से हो रही है, अच्छे से हो रही है ना। आइए का बताओ ऐसे मिल रहे हो, कहाँ की ओवरलैपिंग हुई रे? हुई क्या? नहीं हुई ना। हाँ तो लिखो फिर नोट में। अगर मान लीजिए दो एटम है, दो एटम के मध्य केवल और केवल एक बंध बन रहा है, क्या बन रहा है? एक बंध बन रहा है। मैंने ये मान लो जो इस कार्बन और कार्बन है, ठीक है, और एक मैंने बनाया कार्बन और कार्बन के मध्य डबल बंध, और एक मैंने बना दिया कार्बन और कार्बन के मध्य ट्रिपल बंध, ठीक है। तो अब मुझे ये बताओ कि यहाँ पे, यहाँ पे कौन सा बंध आएगा, यहाँ पे कौन सा बंध होता है, और यहाँ पे कौन से बंध होंगे, और यहाँ पे कौन से बंध होंगे।
पहली बात, नोट नंबर दो याद होगा सबको, पहले कौन बनेगा? अरे एक ही बना तो पहले कौन बनेगा? सिग्मा। यहां दो बन गए तो पहले कौन बनेगा? बोलो, अरे पहले कौन बनेगा? सिग्मा। मतलब पहले सिग्मा बना तभी तो उसके बाद क्या बनेगा? मतलब एक सिग्मा बन गया तो दूसरा कौन होगा फिर? पाई होगा। ठीक है, अपने आप पहचान में आ गए। और इसमें भी सबसे पहले कौन? सिग्मा, और ये बाकी के कौन बनेंगे? ये भी पाई बनेगा। ध्यान अब समझ में आ गया। अगर मान लीजिए जहां पे सिंगल बंद है वहां पे केबल और केबल कौन सा बंद आएगा? सिग्मा आएगा। लेकिन अगर कहीं पे डबल बंद दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है सिग्मा और डबल का मतलब एक सिग्मा और एक पाई बंद बनेगा। लेकिन अगर कहीं ट्रिपल बंद दिख जाता है तो वहां पे कौन सा होगा? एक सिग्मा और बाकी के कितने? दो पाई आबंध का निर्माण होता है। क्लियर है? हाँ भाई बोलो, पक्का? कोई बात नहीं। फिर एमओटी आएगी, उसमें एक चीज पूछूंगा मैं आपसे, जब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी पढ़ेंगे अपन एमओटी, तो वहां पे आपके पास आएगा C2 अणु, उसके अंदर मैं आपसे पूछूंगा, ध्यान रखना यही चीज, ये चीज वहां से आपसे पूछी जाएगी कि यहाँ पे कौन से बंद बन रहे हैं, या फिर कल आप देख के आ जाना कि इनके मध्य यहाँ पे बनते हैं तो डबल बंद है दोनों, इतना मैं बता देता हूं तुम्हें, कार्बन और कार्बन के मध्य डबल बंद बनते हैं, लेकिन ये होंगे कौन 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 से, ये आप कल देख के आएंगे। ओके ठीक है, आज के लिए इतना ही, थैंक यू। अरे उतार तो ले जी डबल।